तो प्यारे बच्चों लाइव बता रहा हूँ कि आप अपना रिजल्ट कैसे चेक करोगे, ठीक है। तो कमेंट ओपन कर लो, कुछ भी सर्च नहीं करना है, ये इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर लिखा हुआ है, ध्यान से देखो, annual result academic session 2022-23, student ID, यहाँ पर स्टूडेंट आईडी फिल कर रहा हूँ पहले, ठीक है। तो क्लिक कर देना, स्टूडेंट आईडी, स्टूडेंट आईडी क्या है। इसके बाद मैं आपको क्लास, स्टूडेंट आईडी फिल कर दिया, क्लास यहाँ पर सिलेक्ट पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे इस प्रकार से ऑप्शन आएगा। अब जो भी क्लास है आपकी यहाँ से चूज़ कर लेना है। तो यहाँ पर क्लास सिक्स का मैं निकाल रहा हूँ, तो यहाँ पर मैंने क्लिक कर दिया। उसके बाद में सेक्शन, सेक्शन पर भी आके सिलेक्ट पर क्लिक करना है आपको। कहाँ पर? सिलेक्ट पर क्लिक करना है, ठीक है ना। सेलेक्ट पर क्लिक करोगे तो यहाँ से सेक्शन आपको चूज़ करना है। सेक्शन ए है तो ए पर क्लिक कर दिया यहाँ पर। उसके बाद में डीओबी मतलब डेट ऑफ बर्थ किस फॉर्मेट में लिखना है ये भी आपको ध्यान में रखना है। तो देखो किस प्रकार इसको फिल करोगे, 18 ऐसे लिखना है। उसके बाद में आपको स्लैश लगाना है। उसके बाद में अगर यहाँ पर पाँचवा महीना जीरो फाइव लिखना है, फिर स्लैश, उसके बाद में 2012, ठीक है। इस प्रकार आपको डेट ऑफ बर्थ फिल करना है। उसके बाद में विजुअल कोड, ठीक है, यहाँ पर आपको फिल करना है, तो इसको फिल कर लेते हैं। इस प्रकार विजुअल कोड फिल करना है। फिर डिटेल चेक कर लो, यहाँ पर देख सकते हो student ID, class, section, date of birth, visual code, यहाँ पर सेम फिल कर लिया गया है, मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। फिर सबमिट पर क्लिक करना है। कहाँ पर? सबमिट पर क्लिक करना है ये, ठीक है। जैसे क्लिक करोगे इस प्रकार से थोड़ा वेट कर लेना। यहाँ पर लिखा आ गया रिजल्ट में प्रमोटेड, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ से प्रिंट भी करवा सकते हो, यहाँ से बैक करके फिर से अपना चेक कर सकते हो। तो इसी प्रकार आपको student ID, class, section, date of birth fill करके विजुअल कोड शो होगा, उसको फिल करके सबमिट करना है। रिजल्ट में केवल प्रमोटेड लिख कर आएगा, ठीक है। ये चीज़ ध्यान में रखना, क्लियर है। तो इस प्रकार आप चेक करोगे, कमेंट में लिंक पेस्ट है, ओपन करके देख सकते हो। कहीं पर डाउट है तो कमेंट कर सकते हो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching this video and take care.